देश की नई संसद भवन में एक ऐसी घटना हुई जिसने 22 साल पुराने जख्मों को फिर से हरा कर दिया। संसद में बुधवार को दो घटनाएँ एक साथ घटी। पहले दो शख्स विजिटर गैलरी से सदन में कूद गए अचानक, जिससे वहाँ पर अफरा तफरी मच गई। इस घटना के कुछ ही देर बाद संसद के गेट पर दो लोग कलर स्मोक से स्प्रे करते हुए पकड़े गए और जोरदार नारेबाजी करते हुए पकड़े गए। चारों पुलिस की गिरफ्त में है, जबकि एक अब भी फरार है जिसकी तलाश की जा रही है। आरोपियों के खिलाफ यूएपीए यानी अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है। दिल्ली पुलिस की जो स्पेशल सेल है वो यूएपीए के तहत इस पूरे मामले की अब जांच में जुट गई है। बता दें कि यूएपीए उन्नीस सौ सड़सठ में बना था, गैर कानूनी संगठनों पर एक्शन के लिए इसे बनाया गया था। इसके तहत आतंकी गतिविधियों में जो भी दोषी पाया जाएगा उस पर कड़ी सजा का प्रावधान रखा गया था। इसमें आरोपियों की संपत्ति कुर्की का अधिकार होता है। पुलिस को 30 दिन की कस्टडी भी इसको लेकर मिलती है। न्यायिक हिरासत 90 दिन तक की हो सकती है। इसमें अग्रिम जमानत यानी कि एंटीसिपेटरी जो बेल होती है वो मिल पाना संभव नहीं है। गैरकानूनी गतिविधि से मतलब है कि किसी व्यक्ति या संगठन की ओर से भारत की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता को अगर बाधित करने के इरादे से कोई कार्रवाई की गई हो तो उसमें दोषी पाए जाने वाले शख्स को मृत्युदंड और आजीवन कारावास की भी सजा हो सकती है। यूएपीए के तहत बता दें जांच एजेंसी गिरफ्तारी के बाद अधिकतम 180 दिनों में आरोप पत्र दायर कर सकती है और अदालत को सूचित करने के बाद इस अवधि को आगे भी बढ़ाया जा सकता है।